लाइफ कोलकाता आपकी सोच हमारी ताकत बल्यूड के बादशा सारु खान इन दिनों अपनी फिल्म जब हैरी मेट सेजल के प्रोमोशन के लिए देश के कई राज्यों का दौरा कर रहे हैं पिछले दिनों वो कोलकाता पहुंचे थे ऐसे में जब पत्रकारों ने उन से सवाल किया कि रक्षा बंधन आप किस तरह से मनाते हैं तो उन्होंने कहा कि मेरी भी एक दिदी है और मैं हर साल राखी के दिन उनके फोन की प्रतिक्षा करता हूँ शारुख खान ने पशिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बैनर जी को दिदी कहकर संबोधित किया उन्होंने कहा कि हर वर्ष रक्षा बंधन के दिन ममता बैनर जी उन्हें ओन पर रक्षा बंधन की सुभकामनाय देती हैं और अपना अशिरवाद भी देती हैं बॉलिओड स्टार सारुख खान ने कहा कि उतपाद वन सेवा कर GST का फिल्म इंडस्टी पर गिर्गकालिक सकरआदमक असर पड़ेगा उन्होंने कहा कि GST गिर्गकाल में फिल्म इंडस्टी के दिए मददगार साबित होगा यह एक अच्छा कदम है सारुक ने इस बात से इंकार किया कि GST की वज़ा से फिल्म के टिक्टों के दाम बढ़ाये गए हैं उन्होंने कहा आकवों के लिहाद से मैं कह सकता हूं कि GST की वज़ा से उनकी नई फिल्म के टिक्टों के दाम नहीं बढ़े हैं वही रक्षा बंधन के औसर पर उन्होंने पश्यम बंगाल की मुख्यमंत्री मम्ता बेनरजी के बारे में कहा कि हर साल उन्हें रक्षा बंधन के दिन उनके दीदी के फोन का इंतिजार रहता है एवं उनकी सुपकामनाओं की भी प्रतिक्षा करते हैं गौर तलब है कि सारुखान पश्यम बंगाल के मुख्यमंत्री मम्ता बेनर जी को अपनी बड़ी बेहन की तरह मानते हैं और इसके साथ ही वो पश्यम बंगाल परियटन के ब्रेंड अमबेजडर भी हैं रक्षा बंधन के औसर पर कोलकाता नगर निगम के वाइड नंबर 42 में राखी मौच्छों का आयोजन किया गया इस औसर पर त्रिमूल के कई कारे करता हुआ नेता उपस्तित थे इस दोरान लोगों की कलाईयों पर राखी वाधी गई और आपसी भाई चारे का संदेश भी भाई और बहन के प्यार का तेवहार है रक्षा बंधन रक्षा बंधन का तेवहार स्रावण मास की पूर्णीमा को मनाया जाता है यह तेवहार भाई बहन के अटूट प्रेम को समर्पित है और इसी तेवहार का प्रचलन सदियों पुराना बताया गया है इस दिन बहन अप के विभिन अंचलों में राखी उत्सों का आयोजन किया गया। इस दोरान आम लोगों को त्रिणमूल कारिकरताओं ने राखी बाधी और आपसी भाईचारे को मजबूत बनाये रखने की सपत भी ली। कोलकाता के वार्ड नंबर 42 में राखी उत्सों मनाया गया। यसो से आयोजित कारिक्रम में सैकडों लोगों को राखी माधी गई। देश वसर पर कादेर आमीर, अलियास टीटू, हरी नरायन सुकला वा अन्या उपस्थित्ते। वही दूसरी ओर कोलकाता के ही गणे स्टॉकीज मोड पर त्रिमूल कॉंग्रेज के स्पोर्ट सेल की तरब से राखी महोचो का आयोजन किया गया। पहिलाओं ने सडक पर गुजर रहे लोगों के कलाईयों पर राखी बाधी, वही आपसी प्रेम का संदेश भी दिया। कारिक्रम में संजे सोनकर, प्रदीप मजुमदार, सचिंत्र पाठी, सहीत, कई गड़मानिया लोग उपस्थि थे। कारिक्रम के आयोजन करता संजे सोरकर ने बताया कि प्रतेक वर्स की तरह इस वर्स भी राखी उत्सो का आयोजन किया गया। उन्होंने बताया कि बंगाल की सत्ता में जब से तर्मूल कॉंग्रेस का भी जुई है, उसी वर्स से ही राखी उत्सो का आयोजन किया जा रहा है। पशिमंगाल प्रगती सील होकर्स यूनियन उत्तर कोलकाता के जिला कारियाले में भी राखी महोत्सो का आयोजन किया गया। इस दोरान महिला कारेकरताओं ने तर्मूल कॉंग्रेस के तमाम कारेकरताओं को राखी बाधी। वहीं जिला के अध्यक्ष सचिन्त्रिपाठी ने भी सभी को राखी की सुपकामनाई दी। देजभर में रक्षा बंधन की धूम है। अध्यक्ष सचिन्त्रिपाठी ने सभी के प्रती धन्यवाद ग्यापन किया और आभार व्यक्त किया। फिलहाल वक्त हो चुका है एक छोटे से ब्रेक का कहीं जाये नहीं नजरे सिर्फ लाइफ को उलकाता पर आपकी सोच हमारी ताकत। खुबसूरत और शाही अंदाज में शादी करनी हो तो बुक करें शादी पैकेज। सिर्फ एक लाग 99,000 में पवन पुत्री की शांदार पेशकर्ष शादी हो तो शाही अंदाज में कि फायत खर्ष में। ज्यादा जानकारी के लिए कॉल करें 9163399202 या 9831680773 पर। पुक करें वैदा नाही अंदानकारी के लिया जानकारी के लिए हो तो तो शामझे के लिए कॉल के लिए भाग करें लाग 2 ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है तो आईए हम बात करते हैं देश के सेना के जवानों की ऐसे तो हमारे देश में आर्मी की कैटेगरी बनी हुई है उसी इस्रेडी में आता है BASF यानि की Border Security Force सीमा सुरक्षा बल के जवान और दक्षिन दिनाजपूर में भी ऐसा ही नजारा देखने को मिला वहां की स्थानिय महिलाओं ने सीमा सुरक्षा बल के जवानों को राखी बादी इस दोरां जवानों ने कहा कि यह हमारे लिए गर्व का वक्त है क्योंकि इस वक्त में भी लोग हमारे साथ खड़े रहते आज रक्षा बंधन है ऐसे में देश के विभिन हिस्सों में धूमधाम से राखी मनाई जा रही है इसी क्रम में दक्षिन दिनाजपूर में विसेश रक्षा बंधन महौत्सों देखने को मिला स्थानिय महिलाओं की ओर से सीमा सुरक्षा बल के जवानों को राखी माधी गई इस अउसर पर महिलाओं ने कहा कि कोई भी पर्व या तेवहार हो सेना की जवान हर वक्त बॉर्डर पर खड़े होकर हमारी रक्षा करते हैं और उनके इसी कर्तव की वज़न से देश का हरेक नागरिक महफूज और सुरक्षित है ऐसे में उन्हें तेवहार वपर पर अपने घरवालों के संग खुसी मनाने का मौका नहीं मिलता तो हर नागरिक का करतव है कि उनके साथ खुसी के दो पल व्यतीत करें इसी खास मौके पर बीएसेफ के जवानों को राखी बादी गई वहीं बीएसेफ की जवानों की ओर से इस्थानिया लोगों के प्रती अभार व्यक्त किया गया जो आप लूग की पतंजली की तरफ से जो आया है और आप लूग जो मीडिया आया है जो हमारा ये भोडर की जो ख्याल कर रहे हो आप लोग इसके जो ध्यान दे रहे हो इसके लिए आप लोग को बहुत बहुत धिन्यवाद जाडग्राम में भी राखी का नजारा देखने को मिला इस दोरां जिला सबादी पती ने इलाके में जितने भी शाल के पेड़ हैं उन साल के पेड़ को राखी बादी उन्होंने कहा कि इसका मकसद यही है कि इलाके में जो पेड़ों की संख्या कम हो रही है उसे बचाया जाए में फैले सेकडो साल गाश को बचाने के लिए जिले की सभादी पती समाया मंडी वजिला परिशत सदस्य संचिता घोस की तरब से एक विसेश अभियान चलाया गया इस दोरान विभिन साल गाशो पर राखी माधी गई और सपत ली गई कि इन पेड़ों की सुरक्षा के लिए त्रिमूल कारे करता ही नहीं जिले के समस्त लोग सहयोग का हाथ बढ़ाएंगे आज के जोगल केटे सबाको के दिच्छे इस चुरा कारवारी अंकि चो बहनो दोफ़तर मानुसित प्रती तो मने चुई चामरे मानुसित अतने आई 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 इखने जाते बढ़े जोगले पाजब लोगे तर नहां कार राहोई तेजू आमरा इस इखने वही भाजपा नेता जोयब एनरजी ने भी कही न कहीं राजी सरकार पर निशाना साधा उन्होंने कहा कि राखी महोच्छों पर एक अद्बुत नजारा देखने को मिला भाजपा की तरफ से आयोचित राखी महोच्छों में अल्प संख्यक समुदाय का समर्थन मिला है और इस दारान सेकड़ों की संख्या में अल्प संख्यक लोग राखी महोच्छों का हिस्सा बने फिलहाल वक्त हो चुका है गोर छोटे से ब्रेक का कहीं जाये नहीं नजरे सिर्फ लाइफ कोलकाता पर हर राशी का अद्भुद संगम अब एस्ट्रोमा परफ्यूम संख्या और करें और मिटाए अपना टेंशन विजिट करें www.astroma.in रोटी, कपड़ा और मकान आम आदमी की बुन्यादी जरूरते हैं लेकिन अपने लिए घर बनाना आम आदमी की जिंदगी के पूरे सपने के बराबर होता है हर खोबसूरत रिष्टे का साक्षी बना साक्षी गहना जहां आपको मिलता है ट्रेडिशनल और ट्रेंडी जिलरी की पाइती दरों में आपके भरो से का साथी साक्षी Relax, Renew and Refresh Take care of your body It's the only place you have to live in Roots, Salon and Spa Your Personal Retreat BA 46, First Floor, Salt Lake Sector 1 Near PNB, Kolkata 64 Membership offer is going on Break के बाद आप सभी का स्वागत है आए करते हैं खबरों की कुछ और सुरुआत हम बात करेंगे माल्दा जिले की माल्दा जिले में एक मचली व्योसाई के उपर हमला किया गया आरोप है कि मचली व्योसाई से रंगदारी मांगी गई थी और उन्होंने जब रंगदारी देने से मना किया तो धारदार हथियार से उन पर हमला कर दिया गया माल्दा में एक मचली विक्रेता ने जब रंगदारी देने से मना कर दिया तो स्थानिय कुछ बदमासों ने उसके साथ मारपीट सुरू कर दी गायलो अस्था में मचली विक्रेता एनामूल हग को अस्पताल में भरती कराया गया है बताया जा रहा है कि सोना तला इलाके में एक तालाब है उसी तालाब में एनामूल मचली पालन करते हैं और अपने परिवार का खर्च वहन करते हैं आरोप है कि विगत कुछ दिनों से इलाके के कुछ समाद विरोधी उनसे रंगदारी की मांग कर रहे थे। पेडित व्योसाई के परिजनों ने बताया कि मचली व्योसाई के लिए एनामूल से दो लाक रुपे की रंगदारी मांगी गई थी। जब एनामूल ने रंगदारी देने से मना कर दिया तो उनके उपर हमला कर दिया गया। आज रक्षा बंदाने से में राजी के बिभिन जिलों में राखी महोच्व का आयोजन किया गया। और इसी क्रम में हुगली वुमेंस कॉलेज में भी राखी महोच्व का आयोजन किया। लेकिन इस दोरान वहाँ पर एक तनावपूर्ण इस्थिती उत्पन हो गई जब त्रिणमूल छात्र परिशत और अखिल भारतिय विद्यार्थी परिशत के समर्थक आपस में बिढ़ गए। कि पुलिस की बदावलत इस मामले को सुझा लिया गया। राजी के विभीन जिलो में राकी उत्सो का आयोजन किया गया। एसी क्रम में हुगली वुमेंस कॉलेज में भी राकी उत्सो का आयोजन किया गया। बताया जा रहा है कि कॉलेज के प्रवेश द्वार पर त्रिनमूल छात्र परिशत की ओर से राकी महोच्सो के लिए कैम्प बनाया गया था, जहां टी-म-सी-पी के सदस से सभी को राकी बाध रहे थे। वही दूसरी ओर अखिल भारतिय विद्यारती परिशत की ओर से जिले भर में राकी उत्सो मनाने का निर्देश दिया गया था। जानकारी चुचुडा थाने को दी गई, पुलिस ने घटनास्थाल पर पहुच कर परिश्थिती को नियंत्रित किया, हाला कि दोनों पक्षों की तरप से लिखीत रूप में थाने में कोई सिकायत नहीं दर्ज कराई गई। ममामाद शुदेफ देन में दाने मामार में तीन एकाले घटने में उत्सेया ख्यामांप रेकंडी को चुच्तौा रिखीत गई। बिते दिनो राना घाट में एक बेटे ने अपने पिता और मा को जिन्दा जला दिया हाला कि घटना अस्थल पर ही पिता की मौत हो गई थी लेकिन अपने पती को बचाने की वज़ा से पत्नी भी बुरी तरह से जुला इस गई थी और सोंबार की सुबर पत्नी की भी मौत हो गई नदिया जिले में पैसे नहीं मिलने पर एक पुत्र ने अपने 70 वर्षिय बुजिरुक पिता को जिवित जला दिया पिता को पेड बेच कर कुछ रुपए मिले थे जिसमें उसने पुत्र को हिस्सा देने से मना कर दिया था पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि घटना राना घाट थाना 6 रुपए है बताया जा रहा है कि वैदनाद विश्वास ने करीब 90 हजार रुपए की एक पेड बेची थी उनका बेटा अबोध बिश्वास उसमें अपना हिस्सा मांग रहा था अबोध ने सो रहे अपने पिता पर कथित रूप से पेट्रोल डाल कर उन्हें जिवी जला दिया पुलिस ने बताया कि अबोध की मा सरस्वती बिश्वास अपने पती को बचाने में जुलस गई अबोध भी अपनी मा को बचाने के प्रयास में जुलस गया तीनों को रानागाट अनुलिया अस्पताल ले जाया गया जहां डॉक्टरों ने वैदनाथ को मृत घोसित कर दिया वहीं सरस्वती को कल्यानी जेनम अस्पताल भेजा गया जबकि अबोध रानागाट अनुलिया अस्पताल में भरती है इस संबंद में वैदनाथ के दूसरे पुत्र सुबोध विस्वास ने रानागाट थाने में अबोध के खिलाब मामला दर्ज कराया है वहीं दूसरी और सोंबार की सुबा एक और खबर आई कि कल्यानी जेनम अस्पताल में भरती सरस्वती विस्वास की भी मौत हो गई इस बुलेटिल में फिलहाल इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हमारी तकत